नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल आपके अपने YouTube channel Desh ki Saan Hamare Kisan में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में किसान साथियों हम बात करने वाले हैं गेहूं के भाव भविष्य 2022 के बारे में, जिसमें कि बात करेंगे कि अभी वर्तमान में गेहूं क्या भाव चल रहा है, उसमें अचानक से तेज़ी आने का क्या कारण है और आगे क्या-क्या संभावना है, आपको क्या निर्णय लेना है, उसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। तो आपसे निवेदन है कि आप पूरी जानकारी देखने के लिए, पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए जो है वीडियो को अंत तक पूरा जरूर देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, लाइक से हमारा उत्साह बढ़ता है। और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक जानकारी पहुंचाने के लिए व्हाट्सअप, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स होते हैं उन पर शेयर भी जरूर करें दोस्तों। और खेती से संबंधित सभी वीडियो, चाहे गेहूँ, चना, अलसी, मटर, सरसों, सोयाबीन, लहसुन, प्याज और लहसुन प्याज के भंडारण तक की और लहसुन प्याज की खेती तक की सभी जानकारी जल्दी से जल्दी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगा घंटी का बटन भी जरूर दबा दें। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे जो डाल लाल बटन है उस पर क्लिक करें और पास में लगा घंटी का बटन भी दबा दें, जिससे कि हम जो भी वीडियो डालेंगे आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाएगा दोस्तों। तो आइए जानकारी शुरू करते हैं। किसान साथियों, गेहूं का भाव इस वर्ष उसके रंग के जैसा ही सुनहरा है और उसका भविष्य भी सुनहरा होने वाला है। इसका कारण है रूस और यूक्रेन का जो युद्ध चल रहा है वह काफ़ी जो है इसमें अहम भूमिका निभा रहा है। गेहूं का भाव जो है हर वर्ष ऊपर में दो हज़ार, इक्कीस सौ, बाईस सौ रुपये के लगभग ही होता है, पर इस वर्ष लगभग गेहूं का भाव ऊंचे में तीन हज़ार को पार करते हुए चार हज़ार के आसपास में लग रहा है दोस्तों। और आगे आने वाली संभावना है कि चार हज़ार तक भी पहुंच जाएगा। तो अभी अगर अच्छी क्वालिटी के लोकवान गेहूं की क्वालिटी, अच्छी सुपर क्वालिटी की बात करें तो तीन हज़ार से ऊपर ऊपर इकतीस सौ तक भी जाने लगा है। और मीडियम क्वालिटी का गेहूं पच्चीस सौ, छब्बीस सौ, सत्ताईस सौ रुपये के आसपास जा रहा है। और कुछ हल्की क्वालिटी का कोई मिक्स और थोड़ा हल्की मिट्टी मिक्स भी तेईस सौ, चौबीस सौ रुपये तक जा रहा है दोस्तों। जो है लोकवन क्वालिटी की बात है। और जो पूसा तेजस गेहूँ या जो ज़्यादा उत्पादन वाली वेराइटियाँ है वह भी बाईस सौ रुपये के लगभग में अभी उनको भाव मिल रहा है। तो किसान साथियों, पिछले वर्ष की तुलना में अच्छा भाव इस वर्ष देखने को मिल रहा है और किसानों की मेहनत भी जो है अच्छे भाव मिलने के लायक है, तो उनको भाव भी मिलने चाहिए, क्योंकि दो हज़ार रुपये में गेहूं किसान जो उपज करता है उसमें खर्चा काफ़ी ज़्यादा लगता है और दो हज़ार रुपये में उसे जो है भाव अच्छा नहीं मिल पा रहा था इस, इस इतने सालों से। पर इस वर्ष जो भाव बढ़े हैं उससे किसान थोड़ा उन राहत की सांस ले रहा है और उसको थोड़ा मुनाफा मिलने की उम्मीद है दोस्तों। पर फिर मीडिया वाले और जो कुछ ऐसे किसानों के दुश्मन लोग हैं वह जो है कड़वी जो है आंख किसानों की तरफ कर रहे हैं और जो बता रहे हैं कि आ, हमें किसानों का जो उनको रास नहीं आ रही है ये मेहनत और उनकी जो सफलता है वह किसानों की जो सफलता है वह उनको रास नहीं आ रही है। और वह बोल रहे हैं कि इस वर्ष गेहूं बिगाड़ सकता है खाने की थाली का बजट। तो जो दूसरी चीज़ें महंगी हो रही है उनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सिर्फ गेहूं से ही क्या फ़र्क पड़ता है क्या? महंगाई का सीधा लेना देना किसानों की उपज से ही है क्या?
किसान तो कभी नहीं बोल रहा है कि हम घर बना रहे हैं तो सलिया अस्सी रुपये पार हो गया है, खाने पीने की दूसरी चीज़ें जो हैं जो बाहर से मंगाई जाती है उनका रेट बढ़ रहा है या स्कूल की फ़ीस महंगी हो रही है, यह बात किसान तो कभी नहीं कहता है। तो किसान की चीज़ जब बढ़ती है या प्याज लहसुन का भाव या गेहूँ सोयाबीन का भाव तब बढ़ता है, तब आपको भी कोई बोलने का अधिकार नहीं है कि किसानों की चीज़ों का भाव क्यों बढ़ रहा है दोस्तों। तो हम उनका भी विरोध करते हैं जो किसानों की वस्तु का भाव बढ़ने पर उनका पेट दर्द होने लगता है, हम उनका भी विरोध करते हैं और उनसे विनम्र निवेदन करते हैं कि आप किसानों की वस्तुओं का भाव बढ़ने पर आप किसानों की तरफ टेढ़ी नज़र ना करें और किसानों का सहयोग की भावना से सहयोग करें। इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप कमेंट जरूर करें। ये तो बात हो गई दोस्तों भाव की। अब आगे क्या भाव भविष्य रहने वाले हैं 2022 में, उसकी बात करें तो किसान साथियों, अगर युद्ध वहां पर समाप्त नहीं होता है, वहां पर शांति नहीं होती है, रूस और यूक्रेन में जो युद्ध चल रहा है वहां पर, तो गेहूं के भाव में और भी तेज़ी आ सकती है। उसके भी कारण है दोस्तों, क्योंकि अगर रूस और यूक्रेन में युद्ध चलेगा तो रूस और यूक्रेन दोनों गेहूँ के सबसे बड़े उत्पादक राज्य भी हैं दोस्तों। भारत की तरह ही वहाँ पर भी अच्छे मात्रा में गेहूं का उत्पादन होता है और वहाँ पर युद्ध की वजह से अशांति के कारण वहाँ का निर्यात ठप हो गया है। वहाँ पर जो भी बंदरगाह है वहाँ से जो है गेहूं का निर्यात नहीं हो पा रहा है, जिसका कि सीधा फायदा जो दूसरे उत्पादक देश यानी कि भारत जैसे देश हैं या भारत है उनको मिल रहा है। और यहाँ के गेहूँ की अच्छी डिमांड बाहर के देशों में जहाँ गेहूँ का आयात किया जाता है वहाँ पर भारत के गेहूँ की अच्छी मांग देखने को मिल रही है, जिससे कि निर्यात मूल्य में वृद्धि हुई है और भारत का गेहूं भी ऊंचे भाव में बिकने लगा है। जो कीमत जो है चार सौ रुपये, चार सौ डॉलर प्रति टन तक गेहूं की निर्यात सौदों की पहुंच चुकी है और जो अप्रैल के वायदा हैं उनमें भी तेज़ी खासी अच्छी खासी देखने को मिल रही है। और जिस भाव के लिए किसानों को गेहूं सूखा कर ले जाना पड़ रहा था, लंबा इंतजार करना पड़ रहा था, उससे भी अधिक मूल्य भारत के किसानों को नमी युक्त गेहूँ का और जो सीजन में ही मिल गया है। तो यह एक सुनहरा अवसर व्यापारियों के लिए और किसानों के लिए कहा जा सकता है। किसान साथियों, बात करें कि भारत में किन राज्यों में सबसे ज़्यादा गेहूं का उत्पादन होता है तो उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश और राजस्थान, इन राज्यों में सबसे ज़्यादा गेहूं का उत्पादन होता है और बड़ी मात्रा में यहां से गेहूं का जो है निर्यात किया जाता है। अब बात करें कि गेहूं का सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट किन देशों से होता है तो उसमें रूस, America, Canada, France, Ukraine, Australia, Argentina, Romania, Germany और कजाकिस्तान शामिल है। तो दोस्तों, जो गेहूं का सबसे ज़्यादा निर्यात करते हैं उनमें रूस और यूक्रेन दोनों जो टॉप लिस्ट में आ रहे हैं, उनमें अभी युद्ध की स्थिति है, इसलिए जो है एक्सपोर्ट में समस्या आ रही है और गेहूँ की मांग जहाँ पर आयात किया जाता है गेहूँ, वहाँ पर अच्छी बनी हुई है दोस्तों। तो ये कारण भी तेज़ी का माना जा रहा है। अब बात करें किसान साथियों की जो यूक्रेन है और रूस है वह किन किन देशों में सबसे ज़्यादा गेहूं पहुंचाता है, तो उसमें मिस्र, तुर्की, इंडोनेशिया, थाईलैंड और कई ऐसे देश हैं जिनमें कि बड़ी मात्रा में रूस और यूक्रेन है वह गेहूं पहुंचाते हैं। तो वहां पर गेहूं की आपूर्ति नहीं हो पा रही है, जिससे कि वह भारत और अन्य देशों से गेहूँ की आपूर्ति या जो है आयात कर रहे हैं, जिससे भी गेहूँ की जो निर्यात है भारत का उसमें बढ़ोतरी हुई है और गेहूँ की मांग में अच्छी तेज़ी देखने को मिली है। और भारतीय जो व्यापारी हैं वह भी उत्साह दिखा रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा निर्यात की कोशिश कर रहे हैं। किसान साथियों, अब बात करें कि जो यूक्रेन है वह किन किन चीज़ों का, गेहूं के अलावा भी किन किन चीज़ों का निर्यात करता है, अगर उसकी बात करें तो तो यूक्रेन गेहूं के साथ साथ लौह अयस्क, मक्का, वनस्पति तेल और कच्चा लोहा का भी जो है निर्यात काफ़ी मात्रा में करता है। और यूक्रेन किन किन देशों को सबसे ज़्यादा सामान जो है पहुंचाता है, तो उसमें रूस शामिल है, चीन शामिल है, जर्मनी, पोलैंड और इटली, इन देशों में सबसे ज़्यादा यूक्रेन से जो है सामान एक्सपोर्ट होता है। तो इस कारण से इन देशों में आपूर्ति नहीं हो पा रही है, जिसके कारण कि भारत का जो गेहूँ और अन्य जो सामान है वह वहाँ पर जो है निर्यात किया जा रहा है, जिससे कि भारत में अच्छी तेज़ी देखने को मिल रही है, जो कि किसानों के लिए अच्छे संकेत हैं और जो है किसानों को फायदे की चीज़ हो सकती है। तो किसान साथियों, निर्यात में लगातार हो रहा है सुधार और आगे आने वाले दिनों में और भी अच्छी तेज़ी हमें 300 से 400 रुपए की देखने को मिल सकती है। तो आपका गेहूँ जैसे ही तैयार हो आप उसे कटवा कर जो है मंडी में ले जाकर अभी समय का मुनाफा कमा सकते हैं। और आगे की अगर संभावना की बात करें तो जो पंजीकृत किसान है, जो सरकारी गेहूँ तोलने के लिए पंजीयन कराया है, उनमें से 50% किसान भी जो है सरकार को गेहूँ इस बार देने वाले नहीं है, क्योंकि मंडी में एवरेज क्वालिटी का गेहूँ भी चौबीस सौ रुपये तक जा रहा है और अच्छी क्वालिटी का गेहूं तो तीन हज़ार से भी ऊपर निकल गया है। तो वह 2015 के भाव में जो है गेहूं सरकार को देने वाला इस बार नहीं है। अगर सरकार को गेहूं लेना है तो बोनस की घोषणा करनी होगी, नहीं तो किसान आपको गेहूं सरकार को नहीं देने के लिए इस बार उत्साहित होगा। तो अगर सरकार को गेहूँ लेना है किसानों से तो उसे भाव में वृद्धि करनी होगी या बोनस की घोषणा करनी होगी, जो कि ज़रूरी भी है, ताकि किसानों को दो पैसे मिल सके। और आपका जो सरकार का वादा है कि किसानों की आय दो गुने करेंगे बाईस दो हज़ार बाईस में, तो वह भी थोड़ी सच होती हुई दिखे और आपको गेहूं भी मिल जाए। तो किसान साथियों, यह थी जानकारी गेहूं के भाव में बढ़ोतरी के कारण की और आगे की संभावना की। तो किसान साथियों, यह आंकड़ों के आधार पर रिपोर्ट हमने बनाई थी, आपको कैसी लगी आप वह भी कमेंट में ज़रूर बताएँ और आपके जो क्रय विक्रय का निर्णय आप खुद भी लेकर अभी समय का मुनाफा कमाएँ। दोस्तों, आप इधर उधर की बातों में ना पड़े, आपका गेहूँ जैसे ही आए आप मंडी ले जाकर उसको विक्रय करें और अभी जो ये युद्ध चल रहा है उससे तेज़ी मिली है उसका भरपूर लाभ लेवें दोस्तों। तो आप कमेंट जरूर करें जानकारी कैसी लगी। अगर वीडियो पूरा देखा है तो जय हिंद कमेंट जरूर करें, जिससे हमें पता चल सके कि कौन-कौन किसान भाई हमारे वीडियो देखता है। और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपके खेती से संबंधित कोई सुझाव या सवाल हो तो आप कमेंट जरूर करें, जिससे हम आपके सवालों के जवाब भी देंगे। कोई सुझाव होंगे तो वह भी ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे। तो आप कमेंट जरूर करें, कमेंट में अच्छी चीज़ें लिखें, किसानों को सुझाव जैसी चीज़ें लिखें, जिससे कि किसान भाई का फ़ायदा हो सके। और आपको जानकारी कैसी लगी वह भी कमेंट जरूर करें। आप चैनल पर जाकर हमारे और भी वीडियो हैं खेती से संबंधित, लहसुन प्याज की खेती से संबंधित, भंडारण से संबंधित, वह भी जरूर देखें। तो किसान साथियों, फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।